आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी जो आज कल बहुत ही ट्रेंडिंग में है कॉफी का जो एक प्रोड़क्ट है मैंने अच्छली आज सेवन मन्त पहले ही यूज करना चालू करी हूँ हमेशा ही हर्वल प्रोड़क्ट यूज करना पसंद करती हूँ कॉस्मेटिक्स बहुत कम यूज करती हूँ मेकप बगर बिल्कु यूज दे करती हूँ पहले से तो मैंने तब ब्लॉग नहीं बनाया तो इसके उपर मैंने सोचा था कि पर्फेक्टली 6-7 मंथ के बाद ही मैं इसके उपर ब्लॉग बनाऊंगी क्योंकि उसका रेजल भी मुझे मिलना चाहिए मॉश्चिराइजर बहुत इंपॉर्टन है स्कीन के लिए तो आज मेरा जो वो मॉश्चिराइजर है वो आ गया है तो मैं आप लोगों को दिखाना चाहती हूँ यह जो कैफिन का जो यह नेकट एंड रो कॉफी मॉश्चिराइजर बोलके जो एक 48-hour मॉश्चिराइजर बोल यह खत्म हो गया है यह जादा तो नहीं होगा इसमें कहां पर लिखा है 50 ml का है और इसका जो रेट है तो 449 है इसका रेट 449 है 50 ml का है तो यह देखिए खाली है यह खाली हो गया थोड़ा सा है आज लगाओंगी फिर खत्म तो यह मैं यूज करती थी तो इसका जो अब एक जो बारे में बाद में दुसरे ब्लॉक में बोलूगी तो यह जो है यह बहुत ही जादा मतलब मुझे बहुत अच्छा लगा क्यूंकि यह नीविया में यूज करती थी नीविया जो वाइट कलर कर है ना बहुत नहीं बताओंगी मैं आज बताओंगी एम कैफिन क बारे में तो यह जो है मेरा बॉक्स आज ही आया है ठीक है आज मैंने अभी जिस्ट हाफ एन आउर पहले ही मैंने रिसीब किया है और मुझे इसके उपर एम कैफिन के उपर बहुत अच्छे से फिडवेक बाला वीडियो अपलोड करनी थी तो मैंने सोचा कि यही से क्यों नहीं अभी से चालो करो तो यह मेरा एम कैफिन का बॉक्स है आज मैंने और किया था और एक बात एम कैफिन में आप जब भी आप शॉपिंग करोगे तो तभी आप अगर आल्मोस थाउजन का शॉपिंग करते हो तो आपको बहुत सारा गिफ्ट मिलेगा और जो में यह बहुत दिन चला लूँगी गिफ्ट में मुझे इतना कुछ मिल रहा है मैं जो जो फॉट जो चोटा सा पांच मिलता से यह जो कोखोच बटर है एम कैफिन का प्रोड़क्त है यह कशल किक बड़ा वाला मतलब पैक आता है तो यह मेरा फ्री का छोटु वाला मैं दूसरा व्लॉग में यह शेयर करूगी यह जो कोको बटर है अब लोग देखो चूटू सा है इसको ट्रेवल पाउच के पैकेट में आता है चूटू सा मैं सब लोशन के बारे में भूल गई हूँ इतना अच्छा है मतलब क्या बता हूँ ऐसा चूटू सा मुझे गिफ् इसके साथ मिला है कोको स्क्राबर कोको स्क्राबर पाउडर मिला है मुझे में दिखा ऑग बौक्स में एक पाउच में 2 दिखा हूँ मैं दिखाऊंगी अगले ब्लॉक में और ऐसी छोटू सा एक बॉडी स्क्रबर राया है जो मिस्ट्री बॉक्स है इसमें मैं आप लोगों को दिखाती हूं इसमें क्या मैंने मैंने आलेडी मैंने बोल दिया है कि यह जो मॉस्ट्राइजर है वो मेरा खतम हो चुका है तो दू को मॉस्ट्रेजर नहीं है यह है घ्रीन यांट जेल सकतर इसको भी जैली बूलते हैं ऐसको ऒलकिध कोफी मॉश्चुराइजर था इसको इसका फिट बैग मेरा तो पूछो मान मतल फाइब स्टार मेरे इतना अच्छा है और यह है ग्रीन टी वाला तो मैंने सोचा कि वह बहुत अच्छा है तो यह ग्रीन टी ना उससे भी थोड़ा समहेंगा है तो मैं यह भी एक बड़ी इसक छोड़ती हूँ और इसको मैं इसको आप लोग के सामने ही ओपन करूंगी तो इसके उपर एक लेयर है इसको मुझे हटाना है तो यह हटा दिया इसको अंदर डाल दीती हूँ यह दिखने में तो बहुत ही मस लग रहा है इसको इसका भी है इसका है 72 आवर हाइड्रेशन मि पूरी तरीके से सेम नहीं है पर देखते हैं यह मैं नाइट जल जो है यह यह यूज करूंगी अभी कोको मॉस्चुराइजर कुछ दिन के लिए में छोड़ती हूँ यह डालूंगी तो यह मैं जो है अपरो के सामने जो है थोड़ा सा लगा के देखती हूँ यहां पर इसका खुश्बू पूछो मतलब अहां बहुत ही मस्त खुश्बू है यार यह लगाने की बात मतलब आपके आसपास जो लोग भी आएंगे ना वो लोग सिर्फ स्मेली लेते रहेंगे शायद ना मस्त है तो यह है हाइट्रेशन के लिए जो मुझे बहुत जरूरी है मेरे लिए बहुत जरूरत है क्यों तो ऐसे नाइट जेल जो आपको स्कीन को बहुत ही अच्छे से मॉस्ट्राइज करके रखते हैं बहुत ही अच्छे से हाइड्रेशन देता है तो यह बहुत ही जरूरी है तो इसका तो मतलब पुचा मत यह तो बहुत ही अच्छा है अभ जब भी खतम होगा उसके उपर में फिटबैक डालूंगी तो उसके बाद इसके अंदर से मैंने यह निकाला यह क्या है एक पर देखती हूं यह है ग्रीन टी का सिरम यह है ग्रीन टी का सिरम तो आप लोगे सामने ही मैं खोल रही हूं यह अभी M-Caffeine का अभी M-Caffeine का सिरम करें सिराम। यह है डी टॉऌक्स सीरम किस में ग्रीन टी एक्सट्राइक है वेटमिन ती उसके टी मwheel इंसी है कि विटमिन एक्सट ही मतलब मार्केत तो इसलिए जो मैं मौश्टराजर यूज करूंगी उसमें विटामिन C भी हो ऐसा कोई मौश्टराजर मुझे ठूडनी है तो मुझे मिल गया तो यह है ग्रीन टी तो मैं इतना दिन इसका भी मैंने यूज किया है इसका भी कोको का जो फेस सिरम है जो डे में लगाया जाता है नहाने के बाद वो भी मैंने यूज किया है कुछ दिन इसके बाद में दिखाती हूँ यह है एम कैफीन का जो सिरम एक्चली यह मैं लेना नहीं चाहती थी यह मुझे फ्री में मिल गया तो यह मेरा गिफ्ट है यह एम कैफीन का मैंने जो नाइट जेन लिया है उसके साथ इसका प्राइस बताना भूल गई इसका प्राइस है 575 मैं एम कैफीन से बहुत ही बड़ा वाला एमाउंट का एक साथ मैं शॉपिंग करती हूँ इसलिए हमेशा मुझे बहुत जबरदस्त गिफ्ट मिलता है तो कल से मैं दिन में इस ट्राइ करूंगी जिस दिन इसको मैं भी में आप लोके सामने थोड़ा सा डाल के देखती है दिखाती है तो ड्रॉप मैंने डाल दिया है अभी उसको बिल्कुल अच्छा है स्मेल तो पूछो मत स्मेल बहुत अच्छा है यार स्मेल इतना लाइट है बहुत लाइट है जैसे पानी का जटका स्किन में में आया है और उसको मैंने स्कीन में ऐसे करके फैला दिया है और स्कीन दुरंध अब्सोर्फ कर दिया देखिए बिलकुल अभी मैंने फैलाया है और अभी अभी जो है अब्सोर्फ हो गया है मैं इसको भी ट्राइ करूंगी और ये तीन महीने के अंदर शायद ये जादा देर तर जाएगा ये 40 ml है और इसका जो है इसका जो है 50 ml है तो ग्रीन टी का दो एक के साथ एक फ्री तो ये दोनों का फिक बेक मैं जरूर दूंगी तीन-चार महीने के जो कॉफ एम कैफिन का ज ये ये जो है लिप का लिप का पॉलिशिंग ओयल मैंने ओडर कर दिया था ये जो सिर्म है डे सिर्म ग्रीन टी वाला एम कैफिन का इसका दाम है 625 625 625 का ये डे सिर्म मुझे फ्री में मिल गया सोचो कि बहुत ही बड्या गिफ्ट है यार क तुस्क्राबर मैंने यूज किया है और तो सिक्स मन्स से मैं यूज कर ऑट रही हूं उसके पहले लिप Bummy उसक्क्राप मैने इस पहली बार में यूज किया है लिप Famal怎麼了 का वो मैं अगले वीडियो पूरा साल आप लोगों को तकलिफ देता है, बहुत अच्छे से ध्यान रखना होता है, उन लोगों के लिए मैं बोलूँगी, लिप स्क्राब, लिप बाम, जो है बहुत इंपोर्टेंट, मैं निको लिप का यूज किया था, तो अभी मुझे लग रहा है कि सारे प्रोड़क थे प्रोड़का, नो बूर दी न मुझे लिप एक लेटाए के मेरूड़का, आप लोगों को भी में आप लोगों कि बहुत ही अच्छे से देख भारहों के मेरी लीप में, अब लीप पॉलिशिंग ओल में लगाया है, एम कैफेन का ग्रीन टी का एक नाइट जल और एक डे शीरम मैंने आज रिसिफ किया है और साथ में लीप पॉलिशिंग और जो डे शीरम है वो है मेरा गिफ्ट शायद ईद का गिफ्ट आज तो इद है तो मुझे इदी मिल गया है और लगाने के बाद लिप में कितना अब लिप अच्छा है तो पॉलिशिंग और लगाईए और निकल जाहिए ऐसे ही मेरी तरह विदाओट एनी मेक अप फुल अफ कंफिडेंस में ओके चलिए फिट नेक्स्ट वीडियो में जरूर मुलाकात होगा क्योंकि मेरा जो कोकू का नेकिट और रौ कैफिन का जितने भी प्रोड़क्ट में यूज कर रही हूँ एम केफिन का साड़े प्रोड़क्ट का जो फिट बेक है मैं जल्द ही आप लोग के साथ शियर करने वाली हूँ तो स्टे टून वीद मी थैंक यू फॉर वाचिंग बावाई